चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए।
अग्निवीर भर्ती के लिए दस्तावेज तैयार कर लें इच्छुक। 11 सितंबर से कृषि विश्वविद्यालय मैदान में होगी सेना भर्ती। जय कांगड़ा और चंबा जिले के युवाओं के लिए अग्निवीर भर्ती रैली का आयोजन 11 सितंबर से चौधरी सरवन कुमार हिमाचल प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय में मैदान में हो रही है। आपको बता दें कि सेना भर्ती कार्यालय पालमपुर के निदेशक कर्नल राजीव सिरोही ने बताया कि इस रैली के दौरान रैली अधिसूचना में निर्दिष्ट सभी दस्तावेजों को ले जाना उम्मीदवार की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी है। इसके साथ ही सेना भर्ती कार्यालय पालमपुर सभी उम्मीदवारों को इस माध्यम से सूचित किया जाता है कि रैली मैदान में प्रवेश पाने के लिए प्रवेश पत्र, हिमाचल अधिवास प्रमाण पत्र, कक्षा दसवीं प्रमाण पत्र और आधार कार्ड होना आवश्यक है। कांगड़ा हलके में कांग्रेस टिकट के लिए बढ़ी आवेदकों की संख्या, कई नए चेहरे आए सामने। जी प्रदेश कांग्रेस के पूर्व कार्यकारी अध्यक्ष व कांग्रेस विधायक पवन काजल के कांग्रेस छोड़ने पर ऐसा लग रहा था कि कांगड़ा हलके में कांग्रेस को विधानसभा चुनावों के लिए उम्मीदवार नहीं मिल पाएगा, लेकिन समय ने ऐसी करवट बदली कि कांगड़ा विधानसभा से कांग्रेस टिकट के चाहने वालों की लंबी फौज तैयार हो गई है। आपको बता दें कि बीते रोज तक कुल दस कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कांगड़ा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस टिकट का आवेदन कर चुके थे, जबकि आवेदन करने वालों की संख्या और बढ़ने की पूरी उम्मीद है। ऐसे में कांग्रेस टिकट चाहने वाले ने कुछ नेताओं ने जहां ऑनलाइन आवेदन किया है, वहीं कुछ नेताओं ने शिमला जाकर टिकट के लिए आवेदन किया है। शिमला में पूर्व मेयर सहित कांग्रेस के ये दिग्गज चुनाव लड़ने के इच्छुक। जब शिमला शहरी विधानसभा सीट पर चुनाव लड़ने के चाहने वाले की सूची बढ़ती जा रही है। इस सीट पर अभी तक करीब 25 नेताओं ने दावेदारी जताई है। इनमें 15 आवेदन ऑफलाइन है, जबकि अभी ऑनलाइन की गणना की जानी शेष है। आपको बता दें कि आवेदन करने वालों में नगर निगम के पूर्व महापौर एवं पूर्व विधायक आदर्श पुरसूद, उप महापौर हरीश जनारथा, महासचिव यशवंत छाजड़ा, वरिष्ठ उपाध्यक्ष नरेश चौहान, सुरेंद्र चौहान सहित कई दिग्गज नेता शामिल है। कुल्लू में एक किलो अड़तीस ग्राम चरस सहित महिला गिरफ्तार। जब कुल्लू पुलिस नशा तस्करी करने पर लगातार शिकंजा कसा है। इसी के तहत वीरवार बंजार पुलिस ने देर रात को नाकाबंदी के दौरान पुलिस ने एक किलो अड़तीस ग्राम चरस के साथ महिला को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि महिला की पहचान रुकी देवी पत्नी मानचंद गांव सरन डाकघर रेला तहसील सेंज जिला कुल्लू के रूप में हुई है। पुलिस टीम को गुप्त सूचना मिली थी कि इस मार्ग पर चरस तस्करी हो रही है। इसी आधार पर पुलिस टीम ने योजना तैयार की और महिला पुलिस को देखकर घबरा गई। शक के आधार पर जब पुलिस टीम ने महिला की तलाशी ली तो उसके कब्जे से एक किलो अड़तीस ग्राम चरस बरामद हुई। मणिकर्ण के सुमारोपा के पास पंजाब का पर्यटक पार्वती नदी में कूदा लापता। जय पार्वती घाटी के सुमारोपा के पास एक पर्यटक के नदी में कूदने की सूचना मिली है। अभी तक पर्यटक लापता है। भुंतर मणिकर्ण मार्ग में सुमारोपा के पास एक पर्यटक नदी किनारे उतारा और अपना सामान नदी किनारे छोड़कर नदी में कूद गया। आसपास के लोगों ने व्यक्ति को नदी में कूदते हुए देखा, लेकिन जब तक लोग नदी किनारे पहुंचे तब तक व्यक्ति नदी की तेज धार में बह गया था। इसकी जानकारी स्थानीय लोगों ने पुलिस को दी गई और पुलिस दल मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू टीम ने तलाश शुरू कर दी है।
अगर आप हैं कला और प्रकृति प्रेमी तो आपके घूमने के लिए हिमाचल का यह गांव। यह गांव तो आपने कई देखे होंगे, लेकिन अभी क्या कोई गांव ऐसा देखा है जिसे काला ग्राम कहा जाता हो। एक ऐसा गांव जहां कला प्रेमी बसते थे, कलाकारों का गांव और हर तरफ खूबसूरत प्रकृति नज़ारे, सामने विशाल धौलाधार पर्वत श्रृंखला और गांव में बेहद छोटे नाले झरने इस गांव की खूबसूरती को और बढ़ा देते हैं। हम यहाँ बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश के खूबसूरत गांव अंतरेटा की। यहाँ का जिला कांगड़ा के पालमपुर से 12 किलोमीटर और बैजनाथ से 8 किलोमीटर की दूरी पर पंचरुखी के साथ बसा हुआ यह गांव बेहद खूबसूरत है। मझवाड़ में बहन और खुद को बचाने के लिए तेंदुए से भिड़ गया पुलिस जवान। जब मझवाड़ के थोड़ी पीछे कहानी गल्लू नामक स्थान पर तेंदुए ने हमला किया। जैसे ही तेंदुए के हमले से बहन सीमा नीचे गिरी तो तेंदुए उस पर झपट पड़ा। बाद में स्कूटी के गिरते ही तेंदुए ने सीमा को छोड़ ललित पर धावा बोला। हालांकि दोनों ने तेंदुए का डटकर मुकाबला किया। रिटायरमेंट के एक दिन बाद कांग्रेस में शामिल हुए मैसूर चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर पन्नालाल। जब डॉक्टर पन्नालाल ने गत दिन 31 अगस्त को ऐच्छिक सेवानिवृत्ति ली है और आज ही कांग्रेस पार्टी के निर्देश में कांग्रेस कार्यालय शिमला में विधिवत रूप से कांग्रेस पार्टी का दामन थाम लिया है। आपको बता दें कि डॉक्टर पन्नालाल लोगों में बेहद लोकप्रिय है और उनके धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने की चर्चाएं जोरों पर है। सरकाघाट से टिकट मिला तो दमखम से लड़ूंगा, नहीं मिला तो संगठन के लिए काम करूंगा। जय हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव की आहट के बीच अब चुनावी चर्चाओं की बयार बह रही है। किसे टिकट मिलेगा, किसका पत्ता कटेगा, इसको लेकर गली नुक्कड़ और गांवों में चर्चाओं का दौर जारी है। उधर मंडी जिला के सरकाघाट विधानसभा क्षेत्र से भाजपा के मौजूदा विधायक कर्नल इंद्र सिंह ठाकुर का कहना है कि अगर इन्हें पार्टी टिकट देती है तो वे पूरे दमखम के साथ चुनाव लड़ेंगे और यदि नहीं देती है तो संगठन के लिए काम करेंगे। दरअसल कर्नल इंद्र सिंह ने न्यूज 18 से एक्सक्लूसिव बातचीत की। कांग्रेस में टिकट के लिए होड़, अड़सठ सीटों पर तेरह सौ सैंतालीस आवेदन, शिमला शहरी से सबसे अधिक दावेदार। जे एक अनार सौ बीमार यह कहावत हिमाचल कांग्रेस पर लागू होती है। कांग्रेस में टिकट और चाहवानों की होड़ मच गई है। सूबे की अड़सठ विधानसभा पर कांग्रेस की ओर से चुनाव लड़ने के लिए तेरह सौ सैंतालीस आवेदन आए हैं। आपको बता दें कि आवेदन के अंतिम दो दिनों में एक हजार से ज्यादा आवेदकों ने आवेदन किया है। आवेदन प्रक्रिया के आखिरी दिन गुरुवार को सर्वाधिक आवेदन प्राप्त हुए हैं। वहीं कांग्रेस उपाध्यक्ष नरेश चौहान ने तेरह सौ सैंतालीस आवेदन आने की पुष्टि की है। ज्ञान का खजाना है भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान, अठारह सौ अठासी में बनकर तैयार हुआ था भवन। जी हाँ, अठारह सौ छियासी में स्थल पर निर्माण शुरू हुआ और लेडी डफरिन ने 23 जुलाई अठारह सौ अठासी को भवन में प्रवेश किया। इसके लिए चंबा से बिजली की व्यवस्था की गई। आज़ादी के बाद यह राष्ट्रपति भवन बना, फिर उन्नीस सौ पैंसठ में इसे भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान के सपुर्द कर दिया। नेपाल के पानी से सरयू फिर लाल निशान पार, बैराजों से पानी छोड़े जाने के बाद बढ़ा जलस्तर।
जी बैराजों से दो लाख नब्बे हजार क्यूसेक पानी छोड़े जाने के बाद सरयू नदी का जल स्तर लाल निशान को पार कर गया है। नदी का पानी तेजी से गांवों की ओर बढ़ने से तराई में हड़कंप मच गया है और लोग गांव छोड़कर सुरक्षित स्थानों के लिए पलायन करने लगे हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि मसीना के भंवर में फंसकर तेलवारी गांव के दो और मकान नदी की धारा में समा गए हैं। स्थिति की गंभीरता को देखते हुए प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ गया है और तीनों तहसीलों के एसडीएम को पूरी तरह से सतर्क रहने और किसी भी आपात स्थिति से निपटने को तैयार रहने को कहा गया है। घर से निकले स्नातक छात्र का नाले के पास शव मिला। जी बांधा सेमरी नाले के पास मिला शव स्नातक छात्र का था। उसकी शिनाख्त मामा ने सोशल मीडिया पर वायरल फोटो से की। उन्होंने छात्र की हत्या की आशंका जताई है। कहा कि उसकी बेबुरी कोतवाली में गुमशुदगी दर्ज कराई थी, लेकिन पुलिस ने समय रहते खोजबीन नहीं की। जोगिंदर नगर में एसडीएम डॉक्टर विशाल शर्मा ने छात्राओं को बांटा महिला सशक्तिकरण का ज्ञान। जी अमर उजाला फाउंडेशन की ओर से अपराजिता सौ मिलियन स्माइल अभियान के तहत हिमाचल प्रदेश के जोगिंदर नगर स्थित new Crescent senior secondary public school कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में एसडीएम डॉक्टर विशाल शर्मा ने मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने सशक्तिकरण पर छात्राओं को जानकारी दी। कहा कि वैदिक संस्कृति में शुरू से ही महिलाओं को सम्मान दिया गया और महिलाओं को अपराजिता की ही माना गया है। जो अधिकार जो अधिकार पुरुषों के थे वही महिलाओं को भी थे। हिमाचल के ऊना में एक ही जगह होंगी पैराग्लाइडिंग वाटर एरो स्पोर्ट। जय हिमाचल में पहली बार एक ही जगह पर पर्यटन पैराग्लाइडिंग वाटर और एरो स्पोर्ट्स का आनंद ले पाएंगे। कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र में एक ही जगह में यानी तीनों गतिविधियां होंगी। पैराग्लाइडिंग और वाटर स्पोर्ट्स के लिए ट्रायल के बाद अधिसूचना जारी कर दी गई है। एरो स्पोर्ट्स भी यहीं संचालित करने की योजना है। कुटलैहड़ विधानसभा क्षेत्र के चुलहड़ी से पैराग्लाइडिंग के लिए ट्रायल हो चुके हैं। आपको बता दें कि ट्रायल सफल रहने के बाद यह साइट अधिसूचित हो गई है। यहां से उड़ान भरने के लिए निजी भूमि का अधिग्रहण की प्रक्रिया अपनाई जा रही है। इसके साथ ही चुलहड़ी से उड़ान भरने पर मानव परिंदे गोविंद सागर झील का एरियल नजारा ले पाएंगे। दोस्तों, आज की खबरों का सिलसिला यहीं खत्म होता है। अगर आपको वीडियो थोड़ा भी पसंद हुआ तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।